नमस्कार आप सबको। अगर आप मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं और हमें देख पा रहे हैं तो एक बार यस करके रिप्लाई कर दीजिए। आप सबको हमारा प्रणाम, गुड इवनिंग। अगर Facebook पर देख रहे हैं तो गुड आफ्टरनून। अगर आप हमें सुन पा रहे हैं, देख पा रहे हैं, मतलब सब कुछ ठीक है, पिक्चर क्वालिटी ठीक है, टेक्निकली सब कुछ फिट है, तो एक बार यस करके रिप्लाई करेंगे तो हम उतनी जल्दी क्लास को शुरू कर देंगे। एक बार जल्दी से यस करके रिप्लाई कर दीजिए ताकि आज की क्लास शुरू हो।
और लाइक करके अटेंडेंस
हाँ, अगर आप जुड़ गए हैं तो एक बार लाइक करके अपनी अटेंडेंस भी लगवा दीजिए। जल्दी से आज की क्लास को शुरू करेंगे। जितना जल्दी आप यस लिखेंगे उतनी जल्दी आज की क्लास शुरू होगी, ताकि हमें पता चले कि आप हमारे साथ जुड़ चुके हैं। Yes, okay okay okay, yes आ गया है। चलिए शुरू करते हैं। ये था सेंटर, तो इसके हिसाब से देख लेना अपनी अपनी पोजीशन।
थोड़े से
हाँ ठीक है, तो आप सबको नमस्कार, हमारा प्रणाम, गुड इवनिंग। और Facebook पर देख रहे हैं तो गुड आफ्टरनून। तो क्लास हमने शुरू की थी बिगनर्स के लिए। हमने dance की डेफिनेशन बता दी थी लास्ट क्लास में, बताया था कि dance कहाँ से शुरू होता है। तीन पार्ट्स में डिवाइड था। पैरों से हम ताल दिखाते हैं, हाथों से उसके अर्थ बताते हैं, चेहरे से उसके भाव बताते हैं। ये हमने लास्ट क्लास में बता दिया था। और दो स्टेप सिखा दिए थे आपके। फर्स्ट स्टेप था one two three four, first step यह था। सेकंड स्टेप था वन टू, ये हम पैरों से ताल दिखा रहे थे लास्ट क्लास में। इतना हमने कवर कर लिया था, आज इससे आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो लास्ट क्लास में लास्ट जो स्टेप था वो था, देखो कौन सा स्टेप था, वन टू थ्री फोर, क्लियर। अब करना क्या है आपने, देखो आगे वाले पैर पे वेट डालो, ठीक है, पीछे वाले पैर को उठाओ, वन, अभी पीछे वाले को उठा के रखना, फिर टू थ्री फोर, ठीक है। अगर मैं उल्टा हो गया आपको सिखाऊं, आप सीधे खड़े हो, आप उल्टे हो, चलिए कभी कभी तो आप सीधे होते हैं। <laughs> एक दो तीन चार। अच्छा, पैर आप कोई भी चला सकते हो, आप ये पैर भी कर सकते हो और ये पैर भी कर सकते हो, आपकी मर्जी, जो पैर चलता हो कर लेना। देखना पीछे वाले पैर को उठाना, आगे वाले पे वेट डालना, पीछे वाले को उठा के वन टू, अभी आगे वाला मत उठाओ, थ्री फोर, कंफ्यूज मत करो उनको, जितना सिखा रहे हो उतना सिखा रहे हो, वन टू थ्री फोर, ठीक है। अभी आगे वाला पैर मत उठाना, पीछे वाले पैर को उठा के रखना है, क्लियर। एक बार फिर से देख लीजिए, रेडी, वन टू थ्री फोर, पीछे वाला पैर उठा के रखेंगे, क्लियर। अब जब पीछे वाले पैर को उठा के रखेंगे तो देखना वन, तो आगे वाले पैर को हल्का सा उठा लेना, वन, आराम से, टू थ्री फोर, साइड से देखिए एक बार, एक पैर आगे एक पैर पीछे, पीछे वाले को पैर को हम उठा के रख रहे थे, वन टू। अब जिसको उठा के रखेंगे तो पीछे वाले पे वेट डालेंगे तो आगे वाले उठा लेंगे, वन टू three four. Clear? Practice करना आराम से, म्यूजिक के साथ भी करके देखेंगे। पहले दो स्टेप मैं आपको सिखा दूं, उसके बाद फिर म्यूजिक के साथ करेंगे। देखना आराम से एक बार प्रैक्टिस करते हैं। चलो, पहले आपने क्या करना, पैर को उठा के रखना और घुटने को मोड़ना। एक, दो, तीन, चार, एट तक करना। पांच, छ, सात, आठ। अब सामने वाले पैर को उठाना। One, two, three, four, five, six, seven, eight. देखो ये दो स्टेप नहीं है, मेरी बात समझना, हो सकता है ये बात मेरे दिमाग में, मैं समझा नहीं पा रहा हूँ। दो स्टेप नहीं है, सिंगल स्टेप है। सिखाने का तरीका हमने सिंगल स्टेप को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। पूरा स्टेप क्या है? पूरा स्टेप ये है। अगर मैं सीधा करके दिखाता हूँ, जो बिल्कुल जीरो से हमने कहा था जीरो से शुरू करेंगे, तो जीरो वाले जो लोग हैं, जो जीरो पे खड़े हैं, वो नहीं सीख पाते हैं ना। तो हमने इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, मतलब बॉडी पार्ट को हम अलग अलग चलाएंगे। पहले आपने क्या करना है, एक पीछे वाले पैर को चलाना, दो, फिर पीछे वाले के साथ आगे वाले उठा लेना। तो पहले प्रैक्टिस पीछे वाले को हो जाएगी तो आगे वाला अपने आप उठना शुरू हो जाएगा। क्लियर? प्रैक्टिस करना अच्छे से। एक बार करते हैं वन टू एट, फिर दूसरे स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। चलिए, one two three four five six seven eight. ठीक है, वीडियो रिपीट कर करके देख लेना, आ जाएगा। अब बढ़ते हैं आज के सेकंड स्टेप की तरफ। देखना, एक, दो, एक बार आराम से समझिए। राइट या लेफ्ट जो भी है, अपने टो को, अपने पंजे को उठा के बाहर रखना। एक, फिर उसी को उठा के दो। ठीक है, देखो पंजा बाहर, पंजा अंदर, उसके ऊपर वेट डालना। एक, दो, फिर से देखो, वन, रुको, उठाओ, टू, क्लियर। फिर से देखो, वन, टू। अब दूसरा पैर, पंजा बाहर अंदर, बाहर अंदर, बाहर अंदर। One two three four five six seven eight. आपकी साइड से करेंगे तो पहले हमने ये किया ना, तो आप मेरी साइड खड़े तो आपका राइट होगा। ठीक है, आप मनदीप जी को देख लेना, वो सीधे खड़े। देखो, पंजा बाहर अंदर, बाहर अंदर, बाहर। वन टू, चाहे से कर लो, वन, आराम से, two three four five six seven eight, one two three four five six seven eight. Clear? दो स्टेप हमने सीख लिए हैं, मतलब ये स्टेप नहीं है, ये पैरों से ताल दिखाने का एक तरीका है। ठीक है, फिर इसके ऊपर हाथ जब करेंगे तो स्टेप बनेगा, फिर उसके ऊपर भाव भी करेंगे तो नृत्य बन जाएगा पूरा, है ना।
डेफिनेशन में नहीं बताऊंगा, डेफिनेशन है इसकी और आपके काम भी आएगी। अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं बता दूंगा, बहुत यूजफुल डेफिनेशन है। अगर आप कमेंट करेंगे तो, लेकिन उसमें टाइम लगेगा बताने में, इसलिए आप सीख लो एक बार। बाकी अगर आप कमेंट करेंगे तो बता भी दूंगा, मतलब बताना चाह रहा हूं लेकिन मैं बता नहीं पा रहा समय की उसके कारण। चलो पहला क्या था? One two, first step complete, three four five six seven eight, first step complete. Second, one two three four five six seven eight, complete. Music के साथ देखते हैं दोनों स्टेप आराम से। म्यूजिक मैंने लास्ट क्लास में समझा दिया था, अगर आज पहली बार आप जुड़े हैं तो इससे पहले वाली ट्यूसडे की क्लास आप देख लेना, हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर, इसी Facebook पेज पर आपको मिल जाएगी। हमारा इतिहास खंगाल लेना एक बार। चलिए टू थ्री फोर फाइव सिक्स, आराम से करेंगे। चलिए one two three four five six seven, आपकी साइड से eight, one two three four five six seven eight, थोड़ा फास्ट करेंगे। One two three four five six seven, fast. One two three four five six seven eight, one two three four five six seven. Step number two, one two three four five, याद है ना? चलिए एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आपके साइड से one two three four five six seven, five, one two three four five six seven eight, one two three four five six seven eight, one two three four five. तो ये थी हमारी क्लास जो हमने शुरू की थी बिगिनर्स के लिए लास्ट ट्यूसडे से, ठीक है। क्लास वेडनेसडे को आती है Facebook पर दिन में बारह बजे, ट्यूसडे को आती है शाम को साढ़े पांच बजे यूट्यूब पर। तो लास्ट ट्यूसडे से हमने शुरू की थी, आज इसकी सेकंड क्लास थी। अगर आप शुरू से सीखना शुरू करेंगे पहले वाले ट्यूसडे से, फिर आज पहुंचेंगे, तो आपको गारंटी देता हूं अगर आप हमारे साथ लगातार सीखते रहे तो आपको dance आ जाएगा, कहीं कुछ फीस देने की जरूरत नहीं है। लगातार आप इसको जैसे जैसे हम सिखा रहे हैं वैसे वैसे सीखना, वैसे वैसे प्रैक्टिस करना, कोई भी सॉन्ग लगाकर तो आपको हंड्रेड परसेंट dance आ जाएगा। क्लास आपको यूजफुल लगी हो तो लाइक करके जरूर जाना, आपके लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं, लाइक जरूर करना, उससे आपके अटेंडेंस लग जाएगी, पता चलता है कितने लोग हमसे जुड़े हुए हैं, हमें लाइक करते हैं, उससे ही पता चलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे नेक्स्ट ट्यूसडे को शाम को साढ़े पाँच बजे यूट्यूब पर और वेडनेसडे को दिन में बारह बजे Facebook पर। जब तक के लिए आपसे विदा चाहेंगे, नमस्कार, प्रैक्टिस करते रहना। चलिए।